Hello, welcome back to my channel. आ गई हूँ आपके लिए एक और और अच्छा सा idea लेके जो कि बहुत सिंपल है और बहुत आसानी से बन जाता है। वो भी है आपके पुराने कपड़ों को लेके। तो पुराने कपड़ों को जो बिल्कुल पुराने हो जाते हैं, मतलब किसी यूज़ में नहीं रहते, किसी को देने लायक नहीं रहते, तो उनका आप क्या यूज़ कर सकते हैं। तो आज मैं आपको उन्हीं का, उनके बहुत सारे यूज़ हो सकते हैं। आज मैं आपको एक यूज़ बताती हूँ जो कि बहुत सिंपल और आप आसानी से बना लोगे। उसके लिए ना सबसे पहले का काम क्या करना है, ये मैंने ना कपड़े कट करके रखे हैं। ये मेरे पुराने कपड़ों के कुर्ती सूट वगैरह हैं, उनके पीसेस हैं। तो आ, उनके ये इस तरीके के ना ये पीस कट कर लिए हैं मैंने। रेक्टेंगल कट कर सकते हो, चाहे आप स्क्वायर में कट कर सकते हो, साइज़ भी आप बड़ा छोटा जितना चाहो उतना कर सकते हो। तो मैंने ना ये काफ़ी सारे पीसेस इस तरीके से ये देखो आप कट करके रखे हुए हैं। तो इन्हीं का भी मैं आपको आपको बताती हूँ इसका क्या यूज़ होने वाला है। तो वीडियो शुरू करते हैं, अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर देना जी।
अपने कपड़ों को इस तरीके से कट करने के बाद आप मतलब स्क्वायर या रिक्टेंगल पीस में कट कर सकते हैं, जैसे भी आपको बड़ा छोटा साइज़ करना है आराम से कर सकते हैं। तो उसके बाद ना इनको स्टिच करेंगे इस तरीके से। तो आप कितने भी कलर इसमें यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके कपड़े हों, कैसे भी आप अपनी कलर के चॉइस के हिसाब से आप कर सकते हैं, या फिर जो भी आपके पास अवेलेबल हों कलर या कपड़े, उनको इस तरीके से अलग अलग कपड़े अलग अलग कलर को इस तरीके से स्टिच करते जाना है। तो जब भी आप कट करें तो इतना ध्यान रखें कि जो आप ये वाला idea बनाएं तो उसके लिए आपको सेम साइज़ के पीसेस कट करने हैं। कोई भी साइज़ आप कट कर सकते हैं, लेकिन सभी पीसेस सेम साइज़ के कट करने हैं। तो इनको इस तरीके से स्टिच करके जान करते जाना है और इस, इसे एक बड़ा सा फैब्रिक बना लेना है। बड़ा सा मतलब जितना आपको ये जो idea है, ये ऑर्गेनाइज़र है बनाना हो उतना। तो आप इसे इस तरीके से कपड़ों का यूज़ करके ना बहुत सारे आइडियाज़ इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें आप बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने सभी को इस तरीके से स्टिच कर लिया है और इस तरीके से ये लंबे लंबे पीसेज आ गए, मतलब पाँच पाँच छः छः इंच, छः इंच है ये, छः छः इंच की मैंने इस तरीके से पट्टियाँ रेडी कर ली हैं। और इनको फिर इस तरीके से रखते ना ऐसे सिलाई कर देना है। थोड़े बहुत आगे पीछे कपड़े हो जाते हैं छोटा बड़ा, तो उसको हम एक बराबर में कट कर सकते हैं ऐसे बाद में। तो उसको बाद में इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर रखते हुए इन पट्टियों को ऐसे एक दूसरे के साथ स्टिच कर लेना है। तो इस तरीके से एक बड़ा सा फैब्रिक रेडी हो जाएगा। तो आप कितनी सारी भी पट्टियाँ इसके साथ अटैच कर सकते हैं। और मैंने ये इतनी सी की हैं क्योंकि मैंने ये अंदाजे से की हैं और क्योंकि मेरे पास मैं इसके साथ प्लास्टिक यूज़ करने वाली हूँ और प्लास्टिक का जो साइज़ है ना उसी हिसाब से मैंने इस फैब्रिक को रेडी किया है। तो आपको कितना बड़ा आपको ये बनाना हो उस उस हिसाब से आप ये पट्टियों का इस तरीके से सिलाई करके ऐसे यूज़ इसका बना सकते हैं। तो कितना भी बड़ा जो भी आपके यूज़ में हो उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो मैंने ये एक पीस आपको बना के बताया है। और इसके साथ मैं यूज़ कर रही हूँ ये आटा बैग, जो प्लास्टिक के आटा बैग आते हैं, ये दस किलो की थैली का बैग है। दस किलो आटा का बैग है ये। आप इसमें राइस बैग या फिर दूसरी बोरी होती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो कोई किसी भी तरह की अच्छी हार्ड प्लास्टिक का आप यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। तो जितना ये फैब्रिक है उस हिसाब से मैंने इसको भी कट कर लिया है और इस तरीके से दोनों को एक एक बराबर में कट कर लिया है। जैसे मैंने बताया आपको, तो आप कोई भी अपने हिसाब से मेज़रमेंट मतलब साइज़ आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, कितना भी बड़ा आपको ये बनाना हो उस हिसाब से। तो आप इसको इस तरीके से स्टिच करेंगे और आ, मैं इसको यहाँ पे पिन लगा के आपको दिखा रही हूँ ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और इसको सिलाई लगाना आसान हो। तो बस सिलाई इसके चारों ओर ही लगानी है हमको। इसको चारों ओर से ना इस तरीके से फोल्ड करते हुए, ऐसे करते हुए यहाँ पे भी ऐसे पिन लगा लेंगे। अब पहले सभी चारों साइड से ना इसको ऐसे पिन से सेट कर लूँगी। सेट करने के बाद इसके ऊपर सिलाई लगाऊँगी। तो अगर आप चाहें तो जैसे मैंने एक साइड वो फैब्रिक रेडी करके लगाया है, दूसरी साइड ये प्लास्टिक लगाया है, तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। या फिर अगर आपको लगे कि ये प्लास्टिक को आपको हाइड करना है तो आप यहाँ पे कोई लाइनिंग या अस्तर का कपड़ा लगा सकते हैं, कोई और पतला कपड़ा लेके प्लेन लगा सकते हैं। कोई भी आपके पास कोई चादर पड़ी हो वो यूज़ कर सकते हैं इसमें, या कोई अपने कोई भी आपका पुराना कोई कपड़ा पड़ा हो वो यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसमें यूज़ नहीं किया है तो मैंने इसको डायरेक्ट ही बनाया है। ये आपको मैं बता देती हूँ कि मैंने ये किस यूज़ के लिए बनाया है। या कभी कभी ना हम ऐसे बैठे होते हैं, नीचे फ्लोर पे बैठते हैं तो आ, या कभी चाय वगैरह पीनी है तो कुछ सामान स्नैक्स वगैरह रखने के लिए ये काम आएगा इसके ऊपर। या फिर कई बार हम बैठे बैठे जैसे टीवी देख रहे हैं, टीवी देखते देखते सब्जी वगैरह कट कर लेते हैं तो सब्जी काटने के लिए ये नीचे बिछाने के लिए काम आएगा। और इससे क्या होगा कि आपका नीचे का जो मैट होगा वो गंदा नहीं होगा। तो इस तरीके से ये इसको अच्छे से आप धो के सुखा सकते हैं, आराम से सूख जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने इसमें सब्जियां अभी मैं शॉपिंग शॉप करके लाई थी तो यहाँ इस पे ऊपर ऐसे डाल दिए, तो अब इसको अलग अलग करूँगी। तो इस तरीके से आप भी ये ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करके जाना और इस तो इसको ट्राई ज़रूर करना। Thank you for watching.